नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम सदा ये कामना करते हैं कि आप हमेशा स्वस्थ रहें, मस्त रहें और व्यस्त रहें। दोस्तों, हमारे भारतवर्ष में जड़ी बूटियों की कमी नहीं है। जैसे ही वर्षा ऋतु शुरू होती है, अनेक प्रकार की वनस्पतियाँ, जड़ी बूटियाँ यहाँ पर उगने लगती हैं और हरी भरी दिखने लगती हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक बहुत ही विशेष लाभकारी जड़ी बूटी दिखा रहे हैं, जो अक्सर वर्षा ऋतु में पनपती है, उगती है और हरी भरी होती है तथा यह जड़ी बूटी आपको हर जगह मिलती है। सड़कों के किनारे, बंधों पर या कहीं भी नदी के किनारे आप देखेंगे मैदानी इलाकों में यह अपने आप उगने वाली एक प्रकार की झाड़ी नुमा जड़ी बूटी है। दोस्तों, इसमें बहुत सारे औषधीय गुण और बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। देख लीजिए और अच्छे से इसकी पहचान कर लीजिए। दोस्तों, इसका नाम है चकवड़। इसे पवाड़ के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, इसे अनेक भाषाओं में, अनेक जगहों पर अनेक नामों से पुकारा जाता है। आपके यहाँ इसे किस नाम से पुकारा जाता है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, यह शीतल प्रवृत्ति की वनस्पति होती है, लेकिन इसके जो बीज होते हैं वे गर्म और कफ पित्त तथा वात शामक होते हैं। दोस्तों, यह चकवड़ यानी पवाड़ का जो पौधा होता है, एक फीट से लेकर तीन फीट तक ऊंचाई वाला झाड़ीनुमा पौधा होता है। दोस्तों, इसके जो फूल हैं बहुत ही सुंदर पीले पीले दिखते हैं और इसकी जो पत्तियां हैं मूंगफली के पौधे की पत्तियों की तरह से दिखती हैं। दोस्तों, यह आपको कहीं भी किसी भी स्थान पर किसी भी जगह पर आसानी से मिलने वाला पौधा है। दोस्तों, यह हृदय रोग के लिए तथा इसके साथ साथ ये लीवर के लिए बहुत ही हितकारी होता है, बहुत ही लाभकारी होता है। दोस्तों, इसका प्रयोग करके आप अनेक असाध्य रोगों से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, इसका प्रयोग करके आप चर्म रोगों को ठीक कर सकते हैं, जैसे दाद खाज खुजली का होना या किसी भी प्रकार के जो Fungal Infection आपके त्वचा पर हो जाते हैं उनको यह दूर कर देता है। दोस्तों, इस चकवड़ यानी पवाड़ का प्रयोग करके आप गठिया रोग, घुटनों के दर्द, जोड़ों के दर्द से छुटकारा पा सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, इस चकवड़ का प्रयोग करके आप खांसी, सर्दी जुकाम तथा बुखार से छुटकारा पा सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, घाव अगर आपको हो गया है, कहीं भी किसी अंग में घाव लग गया है और घाव ठीक होने का नाम नहीं ले रहा है, तो आप इस चकवड़ का प्रयोग करके अपने घाव को बहुत ही जल्द ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, चलिए जानते हैं विस्तार से कि इस चकवड़ का किस तरीके से किस परेशानी में प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको खांसी या जुकाम या बुखार की हमेशा प्रॉब्लम रहती है तो आप क्या करें, इसके बीजों को लाएं, पके हुए बीजों को आपको लाना रहेगा। इसकी जो फलियां आप वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं, जब पक जाती हैं तो ये डार्क ब्राउन कलर की हो जाती हैं, इसके बीज काले काले होते हैं। इन पके बीजों को लाएं और इसे सुखाकर कूट पीस करके पाउडर बना लें। दोस्तों, दो ग्राम की मात्रा में इसका पाउडर अगर गर्म पानी के साथ दो से तीन दिन तक सेवन करते हैं तो आपकी कितना हो पुरानी खांसी है वह जड़ से ठीक हो जाती है और आपको सर्दी, खांसी, जुकाम तथा बुखार से भी छुटकारा मिलता है। दोस्तों, इसके साथ साथ अगर आपको चर्म रोग हैं, जैसे दाद खाज खुजली की अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप क्या करें, दाद खाज खुजली होने पर आप क्या करें, इसके पंचांग को लें। पंचांग का मतलब होता है इसके जो फल हैं, फूल हैं तथा इसका तना, इसकी पत्तियां और इसके जड़, सभी अंगों को लेकर के आना है और इसे ज़्यादा मात्रा में लें और पीस करके इसका पेस्ट बना लें। इसे दही में मिला करके तीन से चार दिन तक किसी सुरक्षित बर्तन में रख दें और पाँच दिन के बाद इसे जैसे उबटन लगाते हैं उस तरीके से अगर आप अपने त्वचा पर लगाते हैं, दाद खाज खुजली पर लगाते हैं तो आपका दाद खाज खुजली चाहे कितना हो भयंकर या चाहे कितना हो पुराना दाद खाज खुजली है, जड़ से समाप्त हो जाएगा और आपकी त्वचा भी ठीक रहेगी। इसके साथ साथ अगर आपको गठिया या घुटनों के दर्द से आप हमेशा परेशान रहते हैं, गठिया की प्रॉब्लम है, आपके कमर में दर्द रहता है, आपके बदन में दर्द रहता है, जोड़ों में दर्द रहता है, तो आप क्या करें, इस चकवड़ की पत्तियों को लाएं, ताज़ा ताज़ा पत्तियों को लाएं, इसे पीस करके अच्छा सा पेस्ट बना लें और अरंड के तेल में आप इसे गर्म करके लेप करें। इससे आपको गठिया से मुक्ति मिलेगी, जोड़ों के दर्द से छुटकारा मिलेगा, घुटनों के दर्द से छुटकारा मिलेगा तथा कमर दर्द या बदन दर्द अगर हो रहा है तो उससे आपको मुक्ति मिल जाएगी। दोस्तों, इसके साथ साथ अगर आपको कहीं भी किसी अंग में घाव हो गया है तो आप क्या करें, घाव वाले स्थान पर इसकी पत्तियों को पीस करके अच्छा सा पेस्ट बना करके वहाँ पर लगाएं। नियमित रूप से अगर लगाते हैं तो आपका घाव धीरे धीरे भरना प्रारंभ हो जाएगा और बहुत ही जल्द आपका घाव ठीक हो जाएगा। दोस्तों, इसके साथ साथ यह इस जो पवाड़ का पौधा होता है बहुत ही पौष्टिक तत्वों से भरपूर होता है। जो सबसे बड़ा फ़ायदा मैं आपको बता दूं, अगर आपको किसी भी प्रकार की कमजोरी है, अंदरूनी कमजोरी हो, शारीरिक दुर्बलता हो या किसी भी प्रकार की अगर आपको कमजोरी है, गुप्त कमजोरी है, तो आप क्या करें, इस जो पवाड़ का पौधा है, इसकी जो फलियां हैं, पकी फलियों को लेंगे, उसमें से बीज निकाल लेंगे और इसके बीजों को सुखा करके इसका पाउडर बना लेंगे। पाँच ग्राम की मात्रा में चकवड़ यानी पवाड़ के बीज का पाउडर लेंगे। एक गिलास गर्म दूध में इसे मिक्स करके कंटिन्यूअस सुबह में खाली पेट सेवन करेंगे। दोस्तों, नियमित रूप से इसका अगर आप सेवन करते हैं तो आपको समस्त कमजोरियों से छुटकारा मिलेगा, आपका जीवन सुखमय होगा, आपका वैवाहिक जीवन सुखमय होगा, आपकी बीवी आपसे हमेशा खुश रहेगी। दोस्तों, यह बहुत ही पौष्टिक और ताकत देने वाला पौधा होता है, इसका प्रयोग कीजिए और लाभ उठाइए। दोस्तों, लाभ मिलने पर कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू के ऑल नोटिफिकेशन बेल को दबाना मत भूलिए, क्योंकि जब तक आप ऑल ऑल नोटिफिकेशन बेल को नहीं दबाएंगे तो हमारी हर नई वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच नहीं पाएगी। दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye दोस्तों।